नमस्कार किसान भाइयों, एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे dehati_Kisan channel में। दोस्तों, आप अगर सरसों की खेती करते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इम्पोर्टेंट है, क्योंकि सारी जानकारी सरसों से रिलेटेड हम इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं। तो भाइयों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे सरसों की फसल में खरपतवार के नियंत्रण के बारे में, क्योंकि जब हम सरसों की बिजाई करते हैं तो उसके साथ-साथ खरपतवार भी उगाते हैं, जो हमारी सरसों की फसल में लगभग 30 से 40 परसेंट तक की पैदावार में कमी कर देते हैं। इसलिए खरपतवार के नियंत्रण के बारे में हमें विशेष ध्यान रखना चाहिए। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे खरपतवार नियंत्रण की कितनी विधियाँ हैं और किन विधियों द्वारा अपनी सरसों की फसल में नियंत्रण कर सकते हैं। वैसे तो हम खरपतवारों को खुरपी और कुदाल की सहायता से निराई गुड़ाई कर सकते हैं, लेकिन इस विधि द्वारा काफ़ी खर्च आ जाता है, इसलिए मार्केट में काफ़ी ज़्यादा खरपतवार नाशक दवाइयाँ आ गई हैं, जिसका उपयोग करके हम खरपतवारों को कम खर्च में नष्ट कर सकते हैं। सरसों की फसल में हमें किन खरपतवार नाशक का उपयोग करना चाहिए खरपतवार उगने से पहले, तथा किस खरपतवार नाशक दवा का उपयोग करना चाहिए खरपतवार के बाद, तो संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो किसान भाइयों, सबसे पहले हम बात करेंगे Tata panida का, जो टाटा कंपनी का पनीडा है, पेन पनीडा, इसके बारे में अगर आप सरसों की बुआई कर चुके हैं तो इसको तुरंत बाद या फिर 36 घंटे के अंदर अंदर आपको स्प्रे कर देना होगा। अगर आप Tata panida का स्प्रे अपने खेत में करते हैं तो किसी भी खरपतवार को ये उगने नहीं देता है। बात करें इसके टेक्निकल की, तो इसमें पेंडामेथिलीन 30% ईसी फॉर्म में होता है और Tata panida को 700 एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से इसको 150 लीटर पानी के साथ खेत में आपको स्प्रे कर देना होगा। 150 लीटर पानी के साथ स्प्रे करने से 700 एम एल इसका उपयोग करने से काफ़ी अच्छा रिजल्ट आता है। बात करें इसके प्राइस की, तो इसका एक लीटर का पैक मार्केट में आपको चार सौ रुपये के आसपास में मिल जाएगा। और अब हम जिस खरपतवार नाशक के बारे में आपको बताने वाले हैं वह क्रिस्टल कंपनी के अवतार के नाम से आता है। मार्केट में इसका उपयोग खरपतवार उगने के बाद किया जाता है। अपनी सरसों की फसल में यह जो क्रिस्टल कंपनी का अवतार है, इसका उपयोग हमें सिंचाई के बाद अपनी सरसों की फसल में, यानी कि जब हमारी सरसों की फसल 25 से 30 दिनों की हो जाए तब हमें स्प्रे कर देना चाहिए, क्योंकि इसको स्प्रे करने के लिए नमी की आवश्यकता बहुत ज़्यादा होती है। सिंचाई करने के बाद इसका उपयोग करना चाहिए। यह सरसों की फसल में उगे हुए सकरी पत्ते के खरपतवार जैसे कि मंडोसी, गुल्ली डंडा, जंगली धान आदि खरपतवारों को नष्ट कर देता है। यह सरसों में उगे हुए खरपतवारों को नष्ट करता है, लेकिन साथ-साथ सरसों की फसल पर कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं पड़ता है।
इसलिए इसे सबसे अच्छा खरपतवार नाशक दवा है सरसों की फसल के लिए। बात करें इसके टेक्निकल की तो इसमें क्लो क्लोडिनोफोम प्रोपोजाइल पंद्रह परसेंट डब्ल्यू पी फॉर्म में आता है। बात करें इसके डोज की तो 150 ग्राम अवतार को 200 लीटर पानी के साथ स्प्रे करना चाहिए। स्प्रे करते समय हमें यह अवश्य ध्यान रखना चाहिए कि खेत में पर्याप्त नमी हो, होना चाहिए, क्योंकि अगर पर्याप्त नमी नहीं होती है हमारी फसल में तो फिर अच्छे से काम नहीं कर पाता है। बात करें इसके प्राइस की तो इसका प्राइस 150 ग्राम का पैक आपको मार्केट में लगभग 350 रुपये के आसपास मिल जाएगा। तो किसान भाइयों आपको वीडियो में हमने बताया आपको पेंडामेथलिन यानी कि Tata panida के बारे में और क्रिस्टल कंपनी के अवतार के बारे में। ये दोनों बहुत ही अच्छे खरपतवार नाशक दवाइयाँ हैं। इसका उपयोग आप अपने खेत में कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट के माध्यम से हमें ज़रूर बताएँ। यदि आपको कोई भी जानकारी लेना चाहते हैं तो आप कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं। और यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों से हमें शेयर करें और हमारे dehati Kisan चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तब तक के लिए धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में नई जानकारी।